हेलो एपिवान गूड मॉर्निंग सभी को और कईये कैसे हैं आप सब लोग तो बस आज का व्लॉग आज का रूटिन यही से स्टार्ट करते हैं तो अभी बज़रा है सुबे का ग्यारा और जो भी मेरे चैनल पर फर्स टाइम आ रहता हूं सभी से रिक्वेस्ट करूंगी प् सब्सक्राइब कर लिजीगा बैल आइकन के साथ में और थोड़ से अच्छा लगता हो तो प्लिस लाइक भी कर दीजीगा तो यहां पर मैं दिदी के लगा रही हूं बालो में महंदी तो इनके बालो में ऑईल लगा है और इनके बालो में आप देखेंगे तो कहेंगे पहले से तो हाफ रहे गा है इनके जह हम लोग शादियों के आये थे उसमें हमारे बाल बहुत अच्छे थे और अब दीजरी करके कम होते जा रहे हैं और इनके अब क्या तबेद भी ठीक नहीं रहती है दीदी के तो काफी घरने बाल थे और काफी लंबे बाल थे तो यह जो मुटाई यह बहुत कम है आदी रह गई है पहले बहुत घने और लंबे बाल थे इनके लेकिन अब इनकी तबीद भी ठीक नहीं रहती है सरदद भी होता है साथ में इनको चकर भी आते हैं इसके जैसे क्या दवाई गोली के वज़े से भी बाल बहुत डेमेज हो गए है तो बस यह बोड़ थे कि मेरे बालों में महंदी लगा है तो आइल बालों में बाल चीटी चीटी हो जाएंगे मेंका कुछ नहीं होगा एक बार लगा लेंगी तो एक बार लग जाएगा तो अच्छे से रच जाएंगे उसके बाद फिर शेमपू से दो लेंगी दो तीन दिन तो सब निकल जाएगा और महंदी का कलर भी काफी अच्छे से आज जाएगा तो यहाँ पर मैंने महंदी में आमला पौडर डाला था और आमला पौडर डालके गला दिया था और जादो कुछ नहीं डाला था तो देखिए कि इस तरह से लगाते हैं इस तरह से ओली और काना सही लगता है और फिर जुड़ा बना दोंगे तो ये तीन चार बज़े तक दो हो लेंगे अभी बज़ रहे हैं ग्यारा अनुष्का को छोड़ कि आई हम लोग ऑस्पिटल भी हो के आए उसके बाद फिर इनको में महंदी लगा रही हूं और इस चक्कर में मेरा महंदी म मेरे अपने बालों में महंदी लगाना मेंने कैंसल कर दिया योग कि फिर मुझे एक बज़े अनुष्का को लेनी भी जाना है और फिर मेरे बाल भी नहीं धुल पाएंगी तेली और रच भी नहीं पाएगी महंदी कमसे कर चार पच गंटे तो लगी रहना चीए बालो पे म साथ में और भी बहुत कुछ शेयर करने वाली हों आप लोगे साफ में व्लॉग में बने रही बालो में लग गई है मेहंदी और आप दीदी चले गए हैं उपर तो मैं यहां पर किचिन साफ करने लग गई हूँ क्योंकि किराना जो में लाई थी ग्रॉसरी का सामन वो अभी तक बढ़ा है मैंने सोचा था किचिन थोड़ा क्लीन कर दूंगी यह पेपर जो है न फट जात कर देती है अरस्तिवेस पूरा तो मुझे पेपर बिचाना ही ज्यादा सेफ रहता है क्योंकि 8-15 दिन में हम बदल दो पेपरों को तो बस यहां पर मैं यह क्लीनिंग कर देती हूं और अभी होली भी आने वाली ही सित्ला सपन भी आने वाली है तो मैं थोड़ी थोड़ी कर पर जम लेना उनको भी दोना पड़ेगा लेकिन अभी मैं सोच रही ही वाला एरे साफ कर देती हूं क्यों कि पूरा ग्रॉसरी का सामन मेरा ऐसे कैसे ही पढ़ा है उनको जमाना है मुझे जो खाली डिब्बे हो गए उनको वाश कर दूँगी जो भरे हैं उनको वापी से सा आण तो इसमें से जो हाफ परमलेन उनको में फ्राइ करूँगी और उसकी रेसिपी आपको आफ तो मेक्बाई गायती जो मेरा रेसिपी का चैनल है उसके मिलेगी यहां पर बहुत सारे अचार मेंगे रख रखे हैं तो उसकी रेसिपी भी आप लोको मेरे हाफ्टो टो बाकि जो यह यह इसको आप बाद में खा लेrocket, नमकीन के साथ में पर्मल बहुत पसंद है, तो यहां पर एक काम खतम कर दिया है, कावे मेरा है और यहां पर चार में बड़ी बड़े डिपों में है, उनको छोटे में करके रख दिया है, यह सोंफ और ख़ड़ा धनिया था र अब साफ होते रहते हैं तो इनको मैं इस तरह से साफ कर देती हूँ और फिर वापी से सामन भर देती हूँ जो जादा ही गंद्यों जाते हैं जादा ही चिकर जाते हैं तो फिर उनको धोना जरूरी होता है और चलिए मैं कर लेती हूँ फटा-फट काम फिर मिलती हूँ आप झाल झाल तो सफा ही तो हो चुकी है अब ये ग्रॉसरी का सामन जो पढ़ाने इसको जमा देती हूँ यहाँ पर मैं कस्टरड पाउडर का बड़ा वाला डिपबा लेके आएगे हूँ क्योंकि अभी गर्मी का सिर्जन आने वाला है तो पस कस्टरड पाउडर से बहुत कुछ रेसीपी में बनाने वाली हूँ अपने हाउटो में का आईती पर आप वहां जाके देख सकते हैं यहाँ पर व्लॉग में आप लोग के साथ शेयर करोंगे बहुत सारी टेस्टी टेस्टी यमी यमी रेसीपी तो आप सभी से रिक्वेस्ट करोंगी जिसने भी चैनल को नहीं किया है तो प्ली्स चैनल को सब्सक्राइब कर लिजOULD बैल ऐकन के साथ में तो बस यहां पार यहाँ पर यहां पर सारी जो इसनाइक्स तारीक है और यह देकिए इस तरह से मेरे काम है ना बढ़ जाते हैं मैं आदी सफाई करके और जा रही हूँ अनुश्का को लेने तो बस फिर आके सफाई करूंगी थोड़ी बोज़ो बची है तो चली चलते हैं अनुश्का को ले आते हैं गाड़ी पे मैं वीडियो नहीं बना पाऊंगी आने के होगे न वो भी बोलते हैं कि थोड़ी बहुत बात कर लिया करो फोन पे थोड़ा आराम कर लिया करो क्या दिन बर कामी काम में दीदी बहुत चिलाते हैं कि इतना बीजी रहते हो इतना थोड़ा अपने शरीर को आराम दो तकलिफ देगा बाद में जितना अभी एनरजी वे और यहां पर पूरा कच्रा है ना यह पूरा मेने सफाई करा नो वह बढ़ा हुआ है तो कल कच्री की गाड़ी आईगी इसमें डालना पड़ेगा अब तो नया लफ्ला शुरू हो कि आई, कि गिला कच्रा अलग डालो तो वह अलग टेंशन रहता है कभी गिला सूखी में डल आराम करूंगी तो दिन बर आप लोगों को भी लगता होगा क्या पता ये सई दिखाते हैं कि जोट दिखाते हैं लेकिन मैं आपको सई बतारी हूं मेरी लाइफ बिल्कुल इसी तरह से हैं बहुत बिजी लाइफ है मेरी क्योंकि मेरे दो तीन तीन चैनल है उन्पे मुझे लिडियो अपलोड करना पठा है अगर मैं आराम करूँ गी, तो मैं लोग कहा है और तो मैं टॉड़ा साफ करना तो भी खाना बना लेती हूँ उसके बाद इस को में खाना इप में साफ करो ली तो चाय बना लेती हूँ चाय नी पी अभी चाय पिलेते हूँ इसका बहुलेल्स आरा बत्वाँ युश्षस। पाहिए सचाय की हूँ सब्सके इसका इसका बियुब गल्ounds साफ करें तो साथ साथ सेज़ने की फली है ना उसकी सब्जी बनाओंगी तो बस यहां पर मैं उसको पढ़ाई भी करवाते जारी हूँ क्योंकि दोनों बच्चों की भी पढ़ाई चल रही है इस वज़े से वो इसको नहीं देख रहे हैं मुझे ही इसको देखना पड़ेगा तो इसको मैं लांड करवारी हूँ अब भी ओरल चल रहे हैं इसके तो ओरल में स्टोरी थोड़ा सधनिया मतलब टू टीजपों धनिया रेट चली पाउडर टू टीजपोन आपको तो यहां पर जब तक इसका कलर चेंग नहीं हो जाता है तेल नहीं छोड़ जाता है उस समय तक हम बुणना है उसके बाद इस में हम फली डाल देंगे तो और एक सीटी आने से पह यहां पर मैं आटा भी सान लेती हूं आटा के साथ सब्सब्स बनती रहेंगे उसी बीच में मैं रोटिया भी बना लूँगी क्योंकि मुझे और एक्स्ट्रा काम भी करना है वह कौन सा काम है तो वह मैं आपको आगे बताऊंगी व्लॉग में बने रहीएगा आप लोग से र के साबत के साबत के साबत दिखरी है और यह काफIES हसे पकद चुकी है काफी पकची है लेकिन पहुत से लोगों के कडाया सब्सक्राइब क्योंеро ten निद्कि शलए hydrat low निद्कоловत माइब लिए पैपड़े लिए सब्सक्राइब कृप्र कान कि आधा जाती है ऐसाम करेही है थे उसके न्हास्य में जए दोधेगी फिर पापड़ा पर बनाते रहें कि यह जो सीजन यह चिस पापड का ही सीजन है मार्च के पहला मार्च-मार्च पुरा बनारों फिसके वाद धूल उलूनने लग जाती है हुआ तेच चेने लग जाती तो चिस पापड सोच भी नहीं सकते हैं बनाने के लिए जब